कोई हमें बताएगा कि अब ये क्या है? ये लगाना है बालों में या ये लगाना है बालों में? अरे भाई, क्या ये लगाना है बालों में? अब ये पाउडर लगाना है बालों में? ठीक ठीक बताता क्यों नहीं है कोई यार?
हेयर कलर की समस्या ना बड़ी बड़ी, बहुत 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 बड़ी है, क्योंकि हेयर जब सफ़ेद हो जाते हैं ना, बाल जब सफ़ेद होते हैं, ग्रेश हेयर जो होते हैं, उनको ना रंगने की बड़ी कंट्रोवर्सी रहती है। अगर आपको क्विक रिजल्ट चाहिए तब आपको पार्लर में जाना है और अपने बालों को कलर करवा लेना है, या केमिकल वाले प्रोडक्ट खरीदने हैं बाजार से और बालों में लगा लेने हैं। लेकिन मैं आपको बताती हूँ एक बहुत ही आसान सा नुस्खा जिससे आप नेचुरल तरीके से बालों को कलर कर सकते हैं। यहाँ भ्रम और भ्रांतियां ये भी होंगी कि भाई ये नेचुरल नहीं है, या ऐसा भी हो सकता है कि भाई इससे बाल लाल होते हैं। जब मैंने बात लाल होने की बात की तब आप समझ गए होंगे कि भाई मेहंदी का ही जिक्र करने वाली हूँ। आज हम थोड़ा डिफरेंट तरीके से मेहंदी घोलेंगे। मैं आपको ये भी बताऊंगी जो चीज़ों का हम इस्तेमाल कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं। तो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका kudrat care पे और मैं हूँ मोनिका। आज भी एक कोशिश है बहुत ही इजी सा और क्विक सा नुस्खा लेके आने की।
ये मेहंदी घोलने के लिए सबसे हमें पहले आवश्यकता है इस चीज़ की, इसको बोलते हैं कत्था। ये आयुर्वेदिक शॉप पे आसानी से मिल जाता है। कत्था पान वाली शॉप पे भी मिलता है और ये मैजिकल इंग्रेडिएंट है अगर आपको अपने बालों को अच्छे से कलर करना है। लोहे की कढ़ाई ले ली है और उसमें हमने डाल देना है ये कत्था और इसको थोड़ा सा पानी डाल देंगे हम इस तरह से और इसको डाइल्यूट होने देंगे। थोड़े समय के बाद ये अच्छे से डाइल्यूट हो जाता है। ये देखिए <clears throat> ये जो है ये धीरे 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 मेल्ट होने लगेगा। इससे बालों में जो ब्राउनिश कलर होता है ना वो गहरा होता है। ये इतना मैजिकल इंग्रेडिएंट है। कुछ लोग बोलते हैं कि ये कलर होता है, कुछ लोग बोलते हैं कि ये हार्मफुल होता है बालों के लिए, लेकिन मैं इसको रेगुलर तौर पे लगाती हूँ तो मेरे बालों में तो अच्छे ही लाभ हैं इसके। तो ये अपने आप से धीरे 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 ये देखो इस तरह से मिट्टी जैसे ये गलने लग जाता है। तो इसको हम इस तरह से गलने देंगे थोड़ी देर के लिए। थोड़ी देर इसको भिगो के रखना पड़ता है, थोड़ी देर रहने देंगे, फिर हम देखते हैं आगे का प्रोसेस।
तो ये देखिए ये धीरे धीरे अच्छे से उसमें पानी में गल गया है। कत्था जो होता है ना ये पान की शॉप पे आपको आसानी से मिल जाएगा। मैंने आयुर्वेदिक शॉप से बहुत सारा सामान वहाँ मिलता है। अभी मैंने समुद्री झाग से एक वीडियो बनाया था, मतलब मैं ढूंढ ढूंढ के थक गई थी क्योंकि मुझे ऑनलाइन नहीं लेना था, पहले मुझे देखना था समुद्री झाग कैसा होता है, फिर मुझे लेना था। तो मुझे थैंक गॉड वहाँ मिल गया और बहुत सारी चीज़ें और भी थी उनके पास ऐसी और काफ़ी सारी चीज़ें मैंने वहाँ से ली हैं और आपके लिए ऐसे नए नए वीडियो अभी आते रहेंगे। तो आपने ना बस ऐसे एक्साइटेड होते रहना है। तो ये देखो, ये इस तरह से आ, कलर इसका ना थोड़ा सा ब्राउनिश कलर होता है, ठीक है। तो ये हो गया है कॉफ़ी के कलर जैसा आप बोल सकते हैं, लेकिन कलर गहरा होता है। तो ये मिलन मेहंदी राजस्थान में मिलती है, काफ़ी फेमस है, मैंने उसी मेहंदी का इस्तेमाल करना है। अपने बालों की लंबाई के हिसाब से मैं ले रही हूँ। अच्छा, कोशिश करें कि इसको बनाने दौरान जब आपने ये बनानी है, कढ़ाई बड़ी लें, क्योंकि कढ़ाई में जितना अच्छे से मेहंदी को फैला सकते हैं ना आप, उतना ही आपके बालों के लिए अच्छा होगा। आयरन अच्छा मिलेगा, मेहंदी अच्छी घुलेगी, तत्व अच्छे अच्छे मिलते हैं लोहे के, ठीक है। बालों की लंबाई के हिसाब से मैंने इसमें मिलाई है मेहंदी, एक टुकड़ी डाला है कत्था पाउडर नॉर्मल पानी में, और मैंने मिलाया है आंवला पाउडर, ठीक है। आंवला भी हमारे बालों को काला करने में मदद करता है। साथ में जितना आंवला मैंने मिलाया है, टीस्पून जो होता है ना वही मिलाया, ज़्यादा चीज़ें नहीं मिलानी है हमको। लेकिन हाँ, बाल आप बोलते हैं कि बड़े ड्राई ड्राई हो जाते हैं, ख़राब ख़राब हो जाते हैं, तो ये सारे हर्बल चीज़ें हम उसमें ऐड करें। थोड़ा सा मैंने डाला है इसमें शिकाकाई पाउडर। ये सारी चीज़ें मैंने उसी पंसार की शॉप, आयुर्वेदिक शॉप है मतलब वो पंसार की, और भी काफ़ी सारा सामान मिलता है, वहीं से लिए। जो जो अच्छी अच्छी चीज़ें मुझे लगी कि भाई बालों में चमत्कार कर सकती हैं, वो सारी चीज़ें मैंने वहाँ से ले ली। अब ये कढ़ाई के साइड साइड में देखोगे ना अगर आप, तो थोड़ा थोड़ा काला होना शुरू हो गया है, क्योंकि लोहे से जब कोई चीज़ मिलती है ना तो वो काला होता है। और स्पेशली आंवला जो है ना, ये बालों को काला करता है। भाई आंवला कैंडी खाना शुरू कर दो, आंवला जूस पियो। हमारे शरीर में मिनरल और पोषक तत्वों की अगर कमी होती है तो आंवला को किसी ना किसी रूप में आप खाना शुरू कर दीजिए, आपके बाल अच्छे होंगे, बालों का कलर गहरा होता है और साथ ही साथ आपके बालों का टेक्सचर भी अच्छा होता है। समय से पहले अगर आपके बाल सफ़ेद हो रहे हैं तो ये वाला जो नुस्खे से हम मेहंदी घोल रहे हैं ना, हफ्ते में एक बार लगाओ, देखो आपके बालों में कैसा कलर आता है। ठीक है जी, आलो जी, हमने कर लिया है उसको पतला पतला। अब देखो मैं किस तरह से लोहे की कढ़ाई में मेहंदी को फैला रही हूँ। आपने ऐसे ही मिलानी है क्योंकि हमें ज़्यादा से ज़्यादा लोहे के गुण चाहिए। आंवला मिक्स किया है, आंवला जब लोहे से मिलता है तो मेहंदी के अंदर वो उसको डार्क ब्राउन कलर करने के लिए फोर्स करता है। आप ये ध्यान रखिए। इस कलर से जो ये मेहंदी घोली है, इससे आपके बालों में लाल कलर तो कतई नहीं आएगा, आप ट्राई करके देख लो, ठीक है। अब ये हो गया है। अब आपने क्या करना है, मैंने ओवरनाइट के लिए इसको भिगो के इस तरह से ढक के रख दिया था, लेकिन मेहंदी मैंने बहुत अच्छे से फैलाई। अच्छा, ये मेहंदी हमने दो लोगों ने लगानी थी, मम्मी ने लगा ली है। अब ये पूरी साइड में चिपक जाती है मेहंदी, देखो इस तरह से।
सारी मेहंदी को खुर्च खुर्च के मैंने <laughs> निकाला। देखो काली हो गई ना मेहंदी। जब हमने घोली थी तब आप बताइए मुझे कैसा कलर था मेहंदी का, हरा था ना। अब ये देखिए इस तरह से ये ब्लैक हो गया है, थोड़ी गुठलियाँ भी बनी, लेकिन थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है। अच्छा जी, मेहनत सफल होते हुए पूरा मेहंदी हमने निकाल लिया। अब आपने अपने बालों में इसको लगा लेना, साफ़ सुथरे बालों में लगाइए और ड्राई हेयर्स में लगाएंगे, बेहतर फ़ायदा होगा। दो घंटे तक लगा के रखनी है, उसके बाद सिर्फ और सिर्फ पानी से हेयर वॉश करना है। इसके बाद का प्रोसेस मैं आपको बताऊंगी। यहाँ दो तीन चीज़ें और ध्यान रखें। अगर मेहंदी से आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हो रहे हैं तो हेयर ऑयलिंग मस्ट है आपके लिए। अगर फिर भी बहुत ज़्यादा ड्राई हो रहे हैं आपके बाल, तब आपने इसके बाद मेथी दाने और एलोवेरा का पैक ज़रूर लगाना है। इससे पहले भी मैंने यही वाली मेहंदी लगाई है, तो आप बालों में कलर देख सकते हैं।
मेहंदी लगाते दौरान आप ध्यान रखिए दोस्तों कि अगर आपके बालों में किसी तरह का कोई ऑयल डस्ट पोल्यूशन है तो मेहंदी का कलर भी अच्छा नहीं आता है। मेहंदी का अपना कलर रेड होता है, रेड नहीं ऑरेंजिश रेड होता है। तो अगर आपके बाल एकदम सफेद है तो डेफिनेटली उस पर यही कलर आएगा। तो इसके बाद आप एक प्रोसेस और कर सकते हैं, जैसे आपने मेहंदी का एप्लीकेशन कर लिया है, दो घंटे बाद आपने मेहंदी को वॉश किया, उसके बाद आप इस्तेमाल कर सकते हैं इंडिगो पाउडर का। वैसे तो ऑलरेडी मैंने बहुत सारे वीडियोस में ये बताया है कि इंडिगो पाउडर का इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या होता है। अगर फिर भी कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं। यहाँ एक प्रश्न और भी आता है कि इंडिगो पाउडर जो होता है वो नेचुरल कलर नहीं होता है। देखिए, indigo powder plant based colour होता है, उसका अपना कलर पर्पल यानी बैंगनी होता है। रेड के साथ जब बैंगनी मिलता है तब उसका कलर डार्क ब्लैक बन जाता है। तब रेड हेयर है अगर आपकी मेहंदी से लाल हो गए हैं बाल, उसके ऊपर अगर आप इंडिगो पाउडर लगाएंगे तो वो नेचुरल बालों का कलर हो जाता है। एक चीज और है कि इंडिगो पाउडर का कलर ऐसे नहीं आता है, ध्यान से सुनिएगा, ये बहुत जरूरी है। अगर आपके बालों को इंडिगो पाउडर की आदत नहीं है तो कलर नहीं आएगा। तो आपने क्या करना है, नेकी कर दरिया में डाल। शुरुआती दिनों में आपने सिर्फ लगाना है इंडिगो पाउडर और भूल जाना है। जैसे पंद्रह मिनट के लिए इंडिगो पाउडर भिगो के रखिए, दो घंटे के लिए साफ सुथरे ड्राई हेयर्स में आपने उसको लगाना है, नॉर्मल पानी से वॉश करना है और भूल जाइए, एक बार में कलर नहीं आएगा। यही प्रोसेस दो से तीन महीने आप करते रहेंगे। मेहंदी के बाद इसको अप्लाई कीजिए और भूल जाइए। दो से तीन महीने अगर इसी प्रोसेस में करते रहेंगे तब आपके बालों में इंडिगो पाउडर का कलर आना शुरू होगा। दो तीन महीने ये प्रोसेस कर लिया, मेहंदी के बाद अलग से इंडिगो पाउडर घोला और लगाया, ठीक है। तो ये आपके बालों को अभी धीरे धीरे उसकी आदत हो गई है। उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, जैसे ओवरनाइट के लिए आपने मेहंदी घोला, लगाने के 15 मिनट पहले उसी मेहंदी में आप इंडिगो पाउडर ऐड कीजिए, अपने बालों में लगाइए, दो घंटे लगा के रखिए, नॉर्मल पानी से हेयर वॉश कीजिए। शैम्पू का इस्तेमाल नहीं करना है, शैम्पू आप अगले दिन लगाइए और कोशिश कीजिए कि शैम्पू लगाने से पहले अपने बालों में ऑयलिंग जरूर कीजिए। उससे क्या होता है, आपके बालों में कलर अच्छे से चढ़ेगा। इंडिगो पाउडर की कंट्रोवर्सी कभी ख़त्म नहीं होती है। अब मैंने कोशिश की है कि सारी चीज़ें मैं क्लियर कर दूं, फिर भी आपके कोई प्रश्न है तो प्लीज़ बेझिझक मुझसे पूछिए, मुझे अच्छा लगेगा आपके प्रश्नों के उत्तर देके। दोस्तों हम जल्द मिलेंगे नई वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन और नई जानकारी के साथ। तब तक खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और बहुत सारा अपना ध्यान रखिए। Bye bye.